Hello friends, welcome to Hina chemical. आज का केमिकल का टॉपिक है AMYL SALICYLATE. बहुत ही बढ़िया केमिकल है। Floral sweet herbaceous balsamic note के ऊपर का ये केमिकल है। स्लाइटली Greenish Tone देता है ये। बहुत ही अच्छा floral नोट्स के अंदर इसका यूज़ होता है। मिडल एंड टॉप नोट में बहुत बढ़िया ये रिएक्ट करता है। ज़्यादातर मिडल नोट्स के कंपोजिशन में ये बहुत अच्छा यूज़ होता है। इसका केस नंबर है two zero five zero zero eight zero. Formula इसकी C twelve H sixteen O three है। फ्लेवर एंड फ्रेगरेंस दोनों कैटेगरी में ये यूज़ होता है। ये colourless slightly pale yellowish type liquid है। एकदम से येलो नहीं है, लेकिन स्लाइटली येलोइश टाइप liquid है। ये Alcohol के अंदर DPG में Aroma chemical के साथ, aroma कंपाउंड के साथ बहुत अच्छा सॉल्यूबल है। स्टेबिलिटी देखी जाए इसकी तो डिओस्टिक में अच्छी है, अल्कोहलिक लोशन में अच्छा है, फैब्रिक सॉफ्टनर में इसकी बहुत बढ़िया स्टेबिलिटी है, हेयर स्प्रे में, शैम्पू में, शॉप के अंदर भी इसका बहुत बढ़िया स्टेबिलिटी रिएक्टेड है। इसकी मेन बात ये जो है कि भाई शैम्पू है, शॉप है, उसके अंदर फ्रूटी नोट वाले फ्रेगरेंस बहुत यूज़ होते हैं, ज़्यादातर शैम्पू में, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट के अंदर। तो ये AMYL SALICYLATE एक बहुत ही बढ़िया स्वीट बाल्सामिक नोट क्रिएट करता है, तो इसकी इफेक्ट बहुत अच्छी आती है। इसका ऑर्डर floral है, floral कैटेगरी में आता है ये। इसकी स्ट्रेंथ मीडियम है। सब्सटेंटिविटी इसकी 124 आवर्स है टू 150 आवर्स तक है इसका सब्सटेंटिविटी, डिपेंड ऑन कंपोजिशंस। इसका नोट जाता है आगे, हमने बोला ऐसे हर्बल थोड़ा सा है, ग्रीन स्लाइटली चॉकलेट नोट पे है, floral है, बाल्सामिक नोट क्रिएट करता है और बहुत ही अच्छा रिएक्टेंट है ये। इसका ब्लेंड देखते हैं, floral ब्लेंड एक देखते हैं हम। तो AMYL SALICYLATE के साथ AMYL बेंजोएट का एक ब्लेंड आपको बता रहे हैं। AMYL SALICYLATE herbal floral balsamic note है और AMYL बेंजोएट भी floral ग्रीन और उसमें एक थोड़ा सा एम्बरी बाल्सामिक नोट है AMYL बेंजोएट में। तो इसका बहुत ही एक बढ़िया सा एकॉर्ड बन सकता है सिक्सटी फोर्टी रेशियो में। इसको डाइल्यूशन की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट यूज़ करो सिक्सटी फोर्टी रेशियो में। सिक्स ग्राम AMYL SALICYLATE और four gram amyl benzoate use करके टेन ग्राम का एक एकॉर्ड बनाओ। वैसे ही रेशियो चेंज करते करते दूसरे भी आप एकॉर्ड तैयार करो सेम दो केमिकल के। ये एकॉर्ड से आउटपुट क्या आएगा, sweet floral slightly ambery touch. Sweet तो होगा लेकिन उसके साथ एम्बरी टच मिलेगा और floral नोट पे ये एकॉर्ड क्रिएट होगा। तो एक बहुत ही बढ़िया एकॉर्ड बनता है। फ्रेगरेंस के अंदर तो बहुत बढ़िया ये एकॉर्ड यूज़ होता है कि थोड़ा सा एम्बरी, स्वीट एम्बरी टच देना है कोई भी फ्रेगरेंस को आपको, तो ये एकॉर्ड ब्लेंड बहुत अच्छा काम करेगा। फ्रेंच फ्रेगरेंस में भी बहुत अच्छा काम देता है और अरेबिक जो फ्रेगरेंस है अपने जो ऊद टाइप के, उसमें भी बहुत अच्छा एक स्वीट नोट क्रिएट करता है। तो ऐसे भी दूसरे केमिकल का आप खुद ब्लेंड बना के चेक कीजिए, ट्राई कीजिए रेशियो में दो दो केमिकल का ब्लेंड ट्राई कीजिए, फिर थ्री फिर फोर केमिकल का एक एकॉर्ड बनाना ट्राई कीजिए और टेस्ट कीजिए कि भी कैसा उसका फ्रेगरेंस आउटपुट होता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो तो AMYL SALICYLATE के बारे में, आशा रखते हैं कि आपको पसंद आया होगा और ख़ुद ट्राई कीजिए एकॉर्ड बनाने का। तो ये आप हमारा वीडियो देख रहे हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, गुड डे।